कोरोना के फैलाओं को रोकने के लिए राज्य सरकार के ओर से दसवी बोड की परिक्षा रद्द कर दी अब शिक्षा विभाग की मुल्यांट कर नीती के कारण सबी स्कूलों का परिक्षा फल शत प्रतिशत रहा है परिक्षा ना लेकर मुल्य मापन के नीती के कारण बहुत से विध्यातियों के भविश्य पर प्रतिकुल असर पढ़ने के आशंका व्यक्त की जा रही है बहुत से लोगों ने सरकार के इस नीर्ने का खुल कर विरोध किया तो कुछ लोगों ने आपातकार में लिया गया नीर्ने करा दिया भंडारा जिले में कक्षद दस्वी के 18101 विध्या थी परिक्षा में बैठने वाले थे कोरोना महा मारी के बढ़ते फैलाओ के कारण दस्वी बोड की परिक्षा रद्द करने का नीर्ने लेना पड़ा पहली बार परिक्षा रद्द करने के बाद यह कहा जा रहा था कि मई महा में दस्वी बोड की परिक्षा होगी लेकिन मई मा बीते बीते यह दुरुष्य सामने आही गया कि दस्वी की परिक्षा नहीं होगी इसके बाद तो लगातार उतार चढ़ाओ तो चलता ही रहा दस्वी बोर्ट की परिश्या रद्ध होने के बाद अब मुल्य मापन का फार्मूला सामने आया है लेकिन इसे बहुत से अभिभावक उचित नहीं मानते उनका कहना है कि दस्वी बारवी की परिश्या के बिना विद्यात्यों का नियू कमजोर हो जाएगी और वे भविश्य में होने वाली प्रतियोगी परिश्या के लिए खुद को अच्छे तरह से तयार नहीं रह पाएंगे BS Crime India News के साथ जुड़े रहने के लिए यूटूब, वेबसाइट, ट्वीटर, फेस्बुक, इंस्टाग्राम पर वीडियो देख, लाइक, कमेंट और शेयर करे साथ ही यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले और गूगल प्ले स्टोर से BS Crime India News डाट कॉम की एप्लिकेशन को डाउनलोड कर रोजाना तरजा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे